Hey students, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आप लोगों के लिए Bsc 2nd year botany का एक टॉपिक लेकर आई हूँ, शाखा विन्यास, BRANCHING PATTERN। कक्षस्थ कलिका या शीर्षस्थ कलिका से विकसित होने वाली पार्श्वीय उपांग जो पर्व व पर्व संधियों में विभेदित होते हैं, मतलब अलग होते हैं, तथा मुख्य तना सदृश परिलक्षित होते हैं, शाखा कहलाते हैं। मूल तना शाखाओं के लगने के क्रम को शाखा विन्यास कहते हैं। द्विबीजपत्री पादपों में द्विबीजपत्री पादप उन्हें कहा जाता है जिनके बीजों का दो टुकड़ा हो सके, ऐसे बीजों के पौधों को द्विबीजपत्री पादप कहते हैं। उदाहरण चना, मटर, ठीक है, में ही सामान्यतः शाखन देखने को मिलता है। प्रायः एक बीजपत्री पौधों में जिनमें सिर्फ एक ही बीज होते हैं, उनके न टुकड़े किए जा सकते हैं, ऐसे बीजों के पौधों को एक बीजपत्री पौधा कहा जाता है। शाखाओं का अभाव होता है। कक्षस्थ कलिकाओं के विकास से बनी पार्श्व शाखाएं सामान्यतः अग्रस्थ कलिका, आगे वाली कलिका से बनी शाखाओं से छोटी होती है। बड़ी शाखाओं को डाल तथा छोटी शाखाओं को डाली कहते हैं। जो बड़ी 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 शाखाएं होती हैं उन्हें डाल कहते हैं, और जो छोटी शाखाएं होती है जो बड़ी डालों डाल में से निकली होती है, ऐसी शाखाओं को डाली कहते हैं। ठीक है। शाखा विन्यास के प्रकार, टाइप्स ऑफ ब्रांचिंग। शाखाओं के निर्माण में संलग्न कलिकाओं की प्रकृति के आधार पर शाखा विन्यास को निम्नलिखित दो प्रकारों में बांटा जाता है। पहला पार्श्वीय शाखन, दूसरा द्विभाजन शाखन। सबसे पहले हम पार्श्वीय शाखन पढ़ेंगे। मुख्य तना के पर्व संधियों में, सॉरी, पर्व संधियों से लगी पत्तियों के अक्ष में स्थित कक्षस्थ कलिकाओं में विकसित होने वाली शाखाओं को पार्श्वीय शाखाएं तथा इनके शाखा विन्यास को पार्श्वीय शाखा विन्यास कहते हैं। पार्श्वीय शाखन निम्नानुसार दो प्रकार की होती है। पहले नंबर पे है ससीमाक्षी शाखन।
इस शाखा विन्यास में मुख्य तना एक निश्चित लंबाई तक ही बढ़ता है। इसके बाद मुख्य अक्ष की शिखर कलिका के कुछ नीचे से एक या अधिक शाखाएं मुख्य स्तंभ के दाएं और बाएं पार्श्वों से निकलती है। कुछ वृद्धि होने के बाद इस शाखा की वृद्धि भी रुक जाती है और इनसे दूसरी शाखाएं निकलकर वृद्धि करने लगती है। मान के चलो ये एक पौधा का डाल है, ठीक है, और अगर यहाँ से डाल टूट जाए, यहाँ से अगर डाल की टूट जाए टहनी, तो ये आगे बढ़ेगी क्या? नहीं बढ़ेगी, ये इधर ग्रोथ नहीं करेगी, बजाय इधर से वृद्धि हो सकती है, कहीं से भी हो सकती है, लेकिन आगे से नहीं हो सकती, ठीक है, उसी को कहा गया है। कुछ वृद्धि होने के बाद इस शाखा की वृद्धि भी रुक जाती है और इनसे दूसरी शाखाएं निकलकर वृद्धि करने लगती है। यही क्रम कई बार दोहराया जाता है। शीर्षस्थ कलिका की वृद्धि रुकने के बाद, जो शीर्ष की कलिका है उसकी वृद्धि रुकने के बाद यदि उसके नीचे से केवल एक ही शाखा निकलती है, उसके नीचे से मान के चलो इधर से एक ही शाखा निकलती है, तब इसे एक शाखी शाखा विन्यास, लेकिन दो शाखाओं दो शाखाएं निकलती है तब इसे द्विशाखी शाखा विन्यास कहते हैं। अगर एक ही शाखा निकलती है तो इसे एक शाखी शाखा विन्यास कहेंगे, अगर दो शाखा निकल जाती है तो इसे द्विशाखी शाखा विन्यास कहते हैं। परंतु जब दो से अधिक शाखाएं एक साथ निकलती है तब इसे बहुशाखी शाखा विन्यास कहते हैं। और भी इसमें शाखाएं निकल जाए तो इसे क्या कहा जाएगा? बहुशाखी शाखाएं, ठीक है। मकोय एवं साराका इंडिका में एक शाखी, करौंदा, गुलाब एवं बांस में द्विशाखी और कनेर तथा यूफोरबिया में बहुशाखी ससीमाक्षी शाखा विन्यास देखा जा सकता है। अब देखेंगे सेकेंड नंबर पे असीमाक्षी शाखन। इस शाखा विन्यास में तने की शीर्षस्थ कलिका में निरंतर विकास होता रहता है, जिसके कारण पौधे का मुख्य अक्ष बढ़ता ही रहता है। इसे पोडियम कहते हैं। क्या कहते हैं? पोडियम, जिस पर पार्श्व शाखाएं अग्राभिका अग्राभिसारी क्रम में उत्पन्न होती रहती है। चूँकि इस प्रकार की वृद्धि में मुख्य अक्ष एक ही होता है।
इस कारण इसे एकाक्षी शाखा विन्यास भी कहा जाता है। चूँकि इसमें अक्ष की वृद्धि असीमित रूप से होती रहती है, इसलिए इसे असीमाक्षी भी कहते हैं। इस प्रकार के शाखन विन्यास के फलस्वरूप शंक्वाकार प्रकार के वृक्ष होते वृक्ष जैसे पॉलीएथिलिया, कैजुराइना इत्यादि उत्पन्न होते हैं। सेकेंड नंबर पे देखेंगे द्विभाजन शाखन। शीर्षस्थ कलिका के विभाजन के फलस्वरूप एक साथ दो शाखाओं का निर्माण होता हो तो उसे द्विशाखी शाखाएं तथा इस प्रकार के शाखा विन्यास को द्विशाखी शाखन कहते हैं। इस प्रकार के शाखन में शीर्षस्थ कलिका सर्वप्रथम विभाजित होकर दो पुत्री शाखाओं का निर्माण करती है। इस प्रकार सामान्यतः अपुष्पोद्भिद पौधों में मिलता है, लेकिन कुछ आवृतबीजी पुष्पोद्भिद पौधों जैसे क्लिनोगाइन, पेंडेनस आदि में भी यह शाखन पद्धति देखने को मिलता है। हमारा टॉपिक यहीं ख़त्म हुआ। अगर आपको हमारे चैनल से हेल्प मिलती हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट कर कर बताएं कि अगली वीडियो आपको किस टॉपिक पे चाहिए। Thank you.